खत्म होने का और उसके बाद हम लोग अपना सत्र फिर शुरू करेंगे। कमल जी, अगर आप सुन पा रहे हैं तो एक दबाकर इसकी पुष्टि कीजिए। धन्यवाद। कमल जी, आपकी पुष्टि का धन्यवाद। हम इंतजार कर रहे हैं अंग्रेजी कक्ष से आवाज आने का, जो कि इंतजार कर रहे हैं आगे इटालियन कक्ष में कुछ दिक्कत है उसको, उसके समाधान की। तो चलिए, जैसे ही अंग्रेजी कक्ष से आवाज आनी शुरू होगी, आपको मेरी आवाज फिर सुनाई देनी शुरू होगी। धन्यवाद। बहुत बढ़िया। और लीजिए, हम लोग आपका फिर से स्वागत करते हैं इस प्रस्तुति के अंदर और ये Global Unit Pay की प्रस्तुति, एक भुगतान प्रणाली जो कि हमारे वैश्विक पोर्टफोलियो का हिस्सा है। और सबसे अच्छी बात यह है कि हम लोग जो ग्लोबल, जो वैश्विक पोर्टफोलियो है वो इसको 100% जो है इसका मालिकाना हक रखता है। अगले स्लाइड के ऊपर चलते हैं और यहाँ पर मेरा नाम मार्शल न्योनजीमा है और जो लोग मुझे जानते हैं, नहीं जानते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि मैं राजदूत हूं, राजदूत परिषद का सदस्य हूं, साथ ही साथ मैं उपाध्यक्ष हूं इवरिच इवरिच कार्यक्रम के अंतर्गत। मैं मास्टर कोच और साथ ही साथ मास्टर प्रोफी कोच भी हूं, कंप्यूटर विज्ञान में मास्टर डिग्री, साथ ही साथ उद्यमी और मैं एक वक्ता भी हूं। तो आज की जो प्रस्तुति है उसके ऊपर चलते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर हम लोग Global Unit Pay के लिए ही मौजूद हैं। तो अब आप मुझसे ये पूछ सकते हैं कि ये जीयूपी क्यों और ये Global Unit Pay जो है इसका हमने शुरुआत क्यों की और इसका उद्देश्य क्या है? तो यहाँ पर आप मुझे सुन पा रहे हैं ठीक प्रकार से, तो अगर आवाज आपको ठीक आ रही है तो तो धन्यवाद। तो यहाँ पर ये इसका जो उद्देश्य था और वो इसलिए था क्योंकि हमारी कंपनी के पास जो थर्ड पार्टी पेमेंट प्रोसेसर्स थे, यानी कि भुगतान करने वाली पार्टियाँ थी, उनके साथ हमें दिक्कत आ रही थी। कई बार हमारे जो पैसे थे उसको फ्रीज कर दिया जाता था और अगर हम हमारे जो जो समुदाय के लोग अगर कोई भी लेन देन नहीं कर रहे थे तब भी हम लोगों को फीस देनी पड़ती थी और कई बार हम लोगों को तीन दिनों का इंतजार करना पड़ता था कि वो अपने पैसे प्राप्त कर पाएँ और अगर कोई भी पैकेज वो लेते थे तो तीन तीन दिन लग जाते थे पैसे को वहाँ पहुँचने में। तो साथ ही साथ कुछ लोग जो थे वो चार्ज बैक भी करते थे और जो ये हमारे पैसे जो थे ये पैसे स्थगित कर दिए जाते थे, फ्रीज कर दिए जाते थे और कंपनी को लड़ाई करनी पड़ती थी, एक कानूनी प्रक्रिया से अपने पैसे वापस लेने पड़ते थे। तो ये बहुत अच्छी बात नहीं थी और सबसे महत्वपूर्ण बात, यहाँ पर कोई भी सुरक्षा नहीं थी कि कोई ऐसी कोई सुरक्षा नहीं थी जो कि डिजिटल जो डिजिटल परिसंपत्तियाँ हैं वो उन चीजों को वो समग्र रूप से लागू नहीं करते थे और इसीलिए हम लोगों ने समाधान के तौर पर Global Unit Pay का की यूनिट पे का सृजन किया और ये इसलिए कि जो कंपनी हमारी कंपनी है वो लेन देन सुगम तरीके से कर सके। आप शायद कह सकते हैं कि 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 अभी भी हमारे साथ भी कोई चीजें अच्छी नहीं चल रही हैं, तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये जो है हम लोगों ने जो प्रणाली है ये बिल्कुल मूल से शुरू की है और अगर आप लोगों को याद होगा कि जब इंटरनेट शुरू हुआ था तो इंटरनेट जो था वो बहुत धीरे था, आप डायल अप इंटरनेट के ऊपर थे और एक चीज को डाउनलोड करने के लिए आपको घंटे लग जाते थे। जिन जिन लोगों को, जो लोग मेरे सत्र से हैं या जो लोग 40 वर्ष के हैं तो उनको वो डायल अप इंटरनेट के बारे में मालूम है। तो इसीलिए ये जो एक प्रकार से क्रमागत उन्नति है और आप जो हैं, आप मैं यही कहूँगा कि जैसे इंटरनेट बेहतर हुआ है हम लोग भी बेहतर होंगे और जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते जाएँगे हम लोग इतने बेहतर हो जाएँगे कि आप लोग खुद कहेंगे कि मैं बहुत खुश हूँ कि मैं यहाँ पर इस कंपनी का सह मालिक हूँ और मुझे मालूम है कि हम लोग उस क्षण को भी बहुत शीघ्र प्राप्त करेंगे। तो अब क्या फायदे हैं कि हम लोग अपने खुद का एक भुगतान प्रणाली हमारी अपनी है। वो सबसे पहले कि हम अपने फंड का स्वयं नियंत्रण कर सकते हैं। दूसरी बात, हम लोगों को किसी तीसरी पार्टी से डरने की जरूरत नहीं है। हमें डरने की जरूरत नहीं है कि हमारी परिसंपत्तियों को स्थगित कर दिया जाएगा, फ्रीज कर दिया जाएगा। और जो बहुत बड़ी बड़ी जो फीस हम लोग तीसरी पार्टी को दे रहे थे, वो वो फीस हम लोग अपने पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम में रख सकते हैं और ये हमारे सह मालिकों के लिए होगा, जिनसे, जिसके जो कि बाद में जिनको लाभांश प्राप्त होगा, डिविडेंड प्राप्त होगा। तो ये एक विन विन परिस्थिति है। और अगर आप लोगों, हमारी कंपनी ने यदि कोई एक ऐसा उत्पाद बनाया, एक शैक्षिक उत्पाद बनाया, तो जो पैसा है वो कंपनी के अकाउंट में सीधा पहुंच जाता है और चार्जबैक का जो प्रतिशत है वो भी बहुत कम होगा। तो एक चीज और, जो अकाउंट है वो उसको निलंबित नहीं किया जाएगा, नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ पर कुछ सुरक्षा नीतियां भी हैं इस अकाउंट के अंदर, जिसके अंदर डिजिटल परिसंपत्तियां भी जो हैं वो मौजूद होंगी। और इसी के लिए हम लोगों ने इस इस जीयूपी को हम लोगों ने बनाया है, इसी का ये उद्देश्य है। तो जब आप ये छोटे छोटे ये चुनौतियां जो आप देख रहे हैं, तो आप उससे निराश ना हो। ये एक प्रकार से हम लोग सीख रहे हैं, ये एक प्रकार से वो बच्चा है जो इस समय पहले जो है वो नीचे घुटनों के बल चलना सीखेगा और उसके बाद वो भागेगा। तो इसीलिए आप इस चीज को अपने ध्यान में रखिए। और आपको मैं बता दूं कि जो हमारी दूरदर्शिता है वो काफी दूर तक है और बहुत बड़ी है। अब चूंकि हम लोग एक वित्तीय प्रणाली का हिस्सा बनने वाले हैं और आप अगर चाहते हैं कि बैंकों के साथ आप कार्य कार्य कर सकें, तो आप लोगों को, और मैं आपको बताऊं कि आप एएमएल के लिए, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, या फिर हम लोग ये चाहते हैं कि जो लोग पैसा लेकर आ रहे हैं वो पैसा उनको काला धन नहीं है उनका, या वो पैसा उनको जो है वो वो आतंकवाद से उनको प्राप्त हुआ है। तो इसीलिए ये केवाईसी जो है वो बहुत जरूरी है ताकि हम लोग अपने ग्राहकों को जान सकें। और हम लोग जो हैं, हम लोग हम लोगों की जो कंपनी है वो स्विट्जरलैंड के संचालन में है और स्विट्जरलैंड के अधिकार क्षेत्र में है। और साथ ही साथ जो ए, हम लोग एएमएल का भी अनुसरण करते हैं। एक और चीज मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ये एक नियम है कि जो कि आप लोग जो हैं, आप आप जो कंपनी है उस कंपनी के लोग केवाईसी नहीं कर सकते और इसी के लिए ये केवाईसी का जो कार्य है कंपनी को एक तीसरी पार्टी को देना पड़ता है, जो कि इस कंपनी से स्वतंत्र होती है और हम लोगों ने ग्लोबल पास का चुनाव किया है। तो ये ग्लोबल पास एक वो कंपनी है जो केवाईसी करेगी और आप लोगों के साथ बहुत सारे आपको आपको ऐसी भी चीजें मिली होंगी, बहुत सारे उदाहरण हमारे पास आते हैं जहाँ पर लोग कहते हैं कि मुझ मेरा केवाईसी, मैं जीयूपी में केवाईसी नहीं कर पा रहा हूँ। वो इसलिए क्योंकि ये हमारी कंपनी के लोग नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर जो सत्यापन है वो तीसरी पार्टी कर रही है जो कि ग्लोबल पास है और उनको अपने हिसाब से काम करना पड़ता है, उनके अपने नियम होते हैं। तो यदि वो आपसे कोई दस्तावेज मांगते हैं तो आप जो हैं, आप उसमें आप आप उस दस्तावेजों को जरूर उनको दीजिए। ये उस प्रकार है कि यदि आप एक बैंक अकाउंट खोलने जाते हैं तो वो बैंक अकाउंट भी आपसे दस्तावेज मांगते हैं और यदि आप दस्तावेज नहीं देते हैं तो आप जो है आपका अकाउंट नहीं खुल पाता है। उसी प्रकार अगर ये लोग आपसे कोई आपराधिक सर्टिफिकेट या आपसे कोई आपका प्रमाण पत्र मांगते हैं, कैरेक्टर सर्टिफिकेट मांगते हैं, तो आप वो मुहैया कराइए। तो ये चीजें आपको समझनी पड़ेंगी। तो ये एक ऐसी प्रक्रिया है जो हम लोगों को जो हम लोगों को जिसका अनुसरण करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि कंपनी जो है वो अपने लोगों को छोड़ रही है, ऐसा नहीं है, पर ये एक समाधान है जो हमारी कंपनी को अगले स्तर तक लेकर जाएगा। लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो इस स्तर तक इस कंपनी के साथ पहुंचेंगे। लेकिन यदि Global Unit पास या या जो ग्लोबल पास जो है वो आपकी केवाईसी नहीं कर पा रहा है तो आप थोड़ा सा धैर्य रखिए, क्योंकि कंपनी कोई ना कोई और समाधान लेकर आएगी। तो अगर आप मुझे वादा करते हैं कि आप धैर्य दिखाएँगे तो ये आपके लिए हितकारी सिद्ध होगा। अब यहाँ पर आपसे मैं आपको बताऊँ कि ये जो जीयूपी का जो भुगतान प्रणाली है वो ग्राहकों के लिए अलग-अलग श्रेणी में उपलब्ध है। तो सबसे पहले आप वैश्विक पोर्टफोलियो के आप जो हैं, आप वैश्विक पोर्टफोलियो के सह मालिक हैं और साथ ही साथ जो हैं आप तो इन Global Unit Pay के आप ग्राहक तो बन रहे हैं, लेकिन आप Global Unit Pay को उन लोगों को भी बता सकते हैं जो हमारे हमारे समुदाय का हिस्सा नहीं भी हैं। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो आप जो हैं आप उससे आय भी कमा सकते हैं। साथ ही साथ आप क्या किया जा सकते हैं, आप फिएट मुद्राओं का विनिमय कर सकते हैं।
और आप मुद्रा का विनिमय कर सकते हैं। आप क्रिप्टो करेंसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसको खरीद और बेच सकते हैं। आप बेच सकते हैं, खरीद सकते हैं और ये हमारी इस Global Unit Pay प्रणाली के अंदर और साथ ही साथ आप ओवर द काउंटर संपत्ति में भी पहुँच बना सकते हैं। ये वो संपत्ति होती है जैसे कि आप जो कीमती धातु जैसे कि सोना, चांदी, प्लूटोनियम और ये सब चीजों का भी खरीद और बेच कर सकते हैं। तो ये एक ऐसा अकाउंट है जो आपकी पहुँच इतने ज्यादा चीजों तक पहुँचा बना सकता है और ये आपकी पहुँच जो है, ये पहुँच आपकी बहुत शीघ्र बन सकती है यदि आप Global Unit Pay में अपना अकाउंट खोल लेते हैं। तो दोस्तों, मैं यही कह सकता हूँ कि आप अगर इस Global Unit Pay का हिस्सा बनते हैं तो ये आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। तो चलिए आइए अगली स्लाइड के ऊपर चलते हैं कि Global Unit play pay platform के अगर आप ग्राहक हैं तो आपको क्या मिलता है। मैंने आपको बताया कि जो सेवाएँ आपको मिलने वाली हैं, लेकिन आप साथ ही साथ आपको और क्या मिलता है। सबसे पहले आपको एक मुफ्त में बैक ऑफिस मिलता है, आपको किसी को कोई फीस नहीं देनी पड़ती, कोई प्रभार नहीं देना पड़ता। अगर आप किसी बैंक के पास जाते हैं तो बैंक जो है, बैंक आपसे प्रभार लेता है और यहाँ पर हम लोग यहाँ पर कोई प्रभार नहीं ले रहे हैं, हम आपसे कोई प्रभार या कोई शुल्क नहीं ले रहे हैं कि वेब की आप का जो बैक ऑफिस है वो भी मुफ्त है। और ये जो है, ये अगर आप इनसे आई बैन सेवाएँ लेते हैं, आई बैन नंबर लेते हैं, तो उसके लिए आपको प्रभार देना होगा। अब आप अगर किसी भी देश के हैं, जैसे एशिया से हैं या साउथ अमेरिका से हैं, भारत से हैं, तो जहाँ पर आप लोगों के लिए मुश्किल है कि आप यूरोप के अंदर अपना बैंक अकाउंट नहीं खोल सकते हैं, लेकिन यदि आपके पास आपके पास अगर आई बैन अकाउंट है तो वहाँ से आप जो है हस्तांतरण या लेन देन बहुत सुगम तरीके से कर सकते हैं। आप जो हैं, आप जो जो ये एक प्रकार से आप लोग जो है एक अनुबंध होता है और ये अनुबंध इसके माध्यम से आप पैसे जो हैं आराम से एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में हस्तांतरण कर सकते हैं। स्विफ्ट स्विफ्ट नंबर होता है, आपके पास एक यूरोज, स्विस फ्रैंक और बीटीसी और इन यूएसडीसी और साथ ही साथ बहुत शीघ्र हम लोग आने वाले समय के अंदर, आप मुझसे आप तारीख मत मांगिएगा, लेकिन बहुत शीघ्र आने वाले समय में आपके पास एक प्रीपेड कार्ड तक आपकी पहुँच होगी, जहाँ पर आप कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप जो है वीजा और मास्टर कार्ड के माध्यम से ये सारी चीजें कर सकते हैं।
ये आपको मैंने बताई कि आपको क्या क्या मिलेगा। अब आइए देखते हैं कि ये सुरक्षित कितना है। सबसे पहले यहाँ पर जो मानक हैं सुरक्षा के, वो बहुत बहुत स्तर बहुत ऊपर है और आपके पास अंतर्राष्ट्रीय कानूनी पालन है। यहाँ पर एंटी एएमएल है, यहाँ पर टेररिज्म यानी कि अपराध के पैसा इस्तेमाल नहीं होता और हम लोग ग्लोबल पास का इस्तेमाल करते हैं जो कि केवाईसी हमारे लिए करती है। तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि कितना आसान है हमारे लिए, कितना आरामदायक है कि हम लोग अपनी इन सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। तो आप जो हैं, आप 24 घंटे इस सेवा का लाभ उठा सकते हैं और आप अगर हम लोग बैंकों से इसकी तुलना करते हैं तो आप अपने बैंक 24 घंटे नहीं जा सकते, आप सप्ताहांत में नहीं जा सकते। और अब आपको मैं बताऊँ कि आप जो हैं बहुत आराम से आप इसको कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये व्यवसाय मॉडल जो है आप business to business, business to customer और कस्टमर टू कस्टमर के बीच में भी आप इस अकाउंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके साथ साथ मैं आपको बताऊँ कि ये जो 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 भुगतान प्रणाली है इसके अंदर विशेषताएँ जो हैं, हम जैसे जैसे समय बीतता जाएगा वैसे वैसे हम लोग जो हैं इसकी विशेषताएँ बढ़ाते जाएँगे। और एक चीज आपको मैं बता दूँ कि आप के पास एक अंतर्राष्ट्रीय टीम होगी जो आपको, जो पूरे विश्व में काम करेगी, जो 24 घंटे आपको समर्थन दे पाएगी। ये मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया चीज है और आपको, मुझे लगता है कि ये जब आप, तो अगर आपको कभी लगता है कि कोई चीज काम नहीं कर रही है तो आप ये जरूर सोचें कि हम लोग अभी इस चीज के मूल में हैं, शुरुआती दौर में हैं। और एक ये आपके सामने तालिका है जो आपको बता रही है कि आपकी कितनी फीस है जो आपको देना है, आपके पास कौन-कौन से कार्ड्स आपको मिल सकते हैं और कितना प्रभार उसमें कितनी फीस आपको देनी पड़ सकती है। तो आप यहाँ पर देख पाएँगे कि इसका आप बेशक आप यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि ये सारी चीजें आपके सामने हैं कि कौन सा कार्ड आपको मिल रहा है, उसका कितना प्रभार है, कितना उसके चार्जेस हैं। तो ये सारी चीजें आपको बताई जा रही हैं और आप यहाँ पर चुनाव कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सा कार्ड आपके लिए बेहतर है। हम लोग यहाँ पर आपको बस बताना चाहते हैं कि ये क्या-क्या मूल्य प्रदान करते हैं और उसके बाद आप अपने हिसाब से आपके लिए कौन सा कार्ड ज्यादा अच्छा से अच्छा आपके लिए उपयुक्त रहेगा, आप उसको खरीद सकते हैं। चलिए आइए, अब यहाँ पर अगली स्लाइड के ऊपर मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि क्या क्षमता है, ये प्रणाली कैसे काम करती है और वगैरह वगैरह। लेकिन यहाँ पर आपको मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि इस प्रणाली से आप कितनी आय कमा सकते हैं। और अगर अगर आप अगर आप ग्लोबल पोर्टफोलियो के सह मालिक हैं तो आपको किस प्रकार प्रत्यक्ष लाभ होने वाला है। और ये लाभ जो है ये आपको वॉल्यूम से होगा, वो वॉल्यूम जो इस प्रणाली से निकलेगा। तो अगर आपके पास, अगर ये ये कहें कि दो दुकानें हैं, एक दुकान जो है वो किसी और की दुकान है जो बहुत बड़ी है, एक दुकान वो है जो आपकी दुकान है। तो अब आप मुझे ये बताइए कि आप कहाँ जाना फायदा करेंगे, कहाँ जाना आप आप पसंद करेंगे? क्या आप अपनी दुकान पर जाना चाहेंगे जहाँ पर सेवाएँ जो है आप जिसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप दूसरी जगह जाना चाहेंगे जो कि बहुत भव्य है, बड़ी है, लेकिन वहाँ पर चीजें खरीदने के लिए आपको पैसे देने पड़ते हैं, आपको फीस देनी पड़ती है। अब यहीं पर उसी उदाहरण को मैं यहाँ पर लगाता हूँ कि ये भुगतान प्रणाली हमारी अपनी है और हम लोग अपने सारे भुगतान जो हैं वो हम अपने प्रणाली से करेंगे, ना कि दूसरी प्रणाली से। तो इससे क्या होगा, जो वॉल्यूम के ऊपर जो फीस जनरेट होगी वो लाभांश में बदलेगी। तो यदि आप ग्लोबल पोर्टफोलियो के, वैश्विक पोर्टफोलियो के आप सहमालिक हैं तो आपको बहुत फायदा होगा। तो उदाहरण के तौर पर अगर हम कहते हैं कि हम लोगों के कि बहुत सारे लोग वेरीफाइड या उनका सत्यापन नहीं हुआ है, और अगर हम लोग ये कहें कि लोग बाहर से भी हमारे हमारी भुगतान प्रणाली का इस्तेमाल करते हैं और एक मिलियन उपयोगकर्ता अगर हमारे पास हैं और यदि वो एक हजार डॉलर हर महीने अपने खर्चों को पूरा करने के लिए इसको एक हजार डॉलर को टॉप अप करते हैं, चाहे वो व्यक्तिगत खरीद के लिए या अपने घर की खरीद के लिए, तो ये इस प्रणाली के अंदर एक टर्न टर्नओवर जो है वो बनाएगा, वो एक बिलियन का कारोबार करेगा। तो यहाँ पर एक तो आपको जो है एक बिलियन वॉल्यूम आपको देगा। ये आपकी आय नहीं है, पर ये आपके वॉल्यूम है जो कि प्रणाली के अंदर जा रहा है। लेकिन उस वॉल्यूम से अगर आप इस वॉल्यूम से सिर्फ एक प्रतिशत कमीशन भी आप कमाते हैं तो एक तो ये जो है Global Unit Pay को 10 मिलियन प्रति मासिक दर पर प्रति मास आपके पास जो है वो आपका रेवेन्यू होने वाला है, आप ये बिक्री होने वाली है। तो ये आप देखेंगे कि 10 मिलियन जो है वो आय होगी इस भुगतान प्रणाली की। तो अगर ये 10 मिलियन में से बाकी के सारे खर्चे निकाल देते हैं और जो मुनाफा जो बचेगा वो हम लोगों को ग्लोबल, हम लोगों को वैश्विक वैश्विक पोर्टफोलियो के अंदर दिया जाएगा, या ये हम हम लोगों को प्रॉफिट बोनस या हम लोगों को बोनस भी दिया जा सकता है। तो ये Global Unit पोर्टफोलियो के अंदर ये एक प्रणाली है। तो ये जो है, ये ये जो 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 मैंने आपको रकम बताई है, ये रकम दस गुना ज़्यादा हो सकती है और जो आज की तारीख में हम लोगों को आ, मिल रहा है जो, तो क्या आप आप कल्पना कर सकते हैं कि जितना आज हम लोगों को बोनस मिल रहा है उससे दस गुना हम लोग कमा सकते हैं और ये हमारी असक्रिय आय है। तो अब आपको मैं ये दिखाना चाहूँगा कि हम लोग, अगर हम लोग इस उपयोग करते हैं, उपयोगकर्ता बन जाते हैं तो किस प्रकार हम लोग इस प्रणाली से अपनी आय भी कमा सकते हैं। तो अगर आप चैट में दब, प्लस दबाकर पुष्टि कीजिए कि आप किस प्रकार से आय कमा सकते हैं। तो तो भा तो यहाँ पर अंग्रेज़ी कक्ष में केवल 20 लोग मौजूद हैं और यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि आय कमा सकते हैं और उसमें सिर्फ़ 19 लोग हैं। तो आप लोगों को ये मैं बता दूँ कि आप लोगों को जितना ज़्यादा न्योता देंगे यहाँ पर आने का उतना ज़्यादा बेहतर होगा। तो चलिए आइए अगली स्लाइड के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप कितना संभावित आय कमा सकते हैं सक्रिय रूप से, क्योंकि जब आप ऐसा कर करेंगे तो आप जो है सक्रिय आय कमा सकते हैं। तो तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कि आप किस प्रकार सक्रिय आय कमा सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए कि जो एक करियर के स्तर पर जो लोग आराम से पहुँच सकते हैं, तो सबसे पहले जिसे हम लोग एजेंट कहते हैं, और इस एजेंट जो है वो आप जो हैं आप एक सरल तरीके से हम मैं इस प्रणाली को रखूँगा, लेकिन आप इसको अपने हिसाब से काम कर सकते हैं कि क्या कार्य क्षमता है इस प्रणाली की। तो ये यहाँ पर केवल एक उदाहरण के लिए मैं आपको जो बता रहा हूँ, ये न्यूनतम आय है जो आप कमा सकते हैं। तो एजेंट के बतौर आपके पास केवल चार लोग हैं आपकी संरचना के अंदर। तो एवरेज के जो नए नया प्लान है उसके अंदर ये जो एवरेज का नया जो जो बोनस प्लान है, वही प्लान जो है हम लोग Global Unit Pay के लिए उसी का उसी प्लान का अनुसरण करने पड़े करन करेंगे। तो ये स्वतः ही आपको कुछ नहीं करना है, ये ऑटोमेटिकली या स्वतः ही आपके संरचना में ये बोनस प्लान शुरू हो जाएगा। तो जब आप किसी को भी अपने संरचना में नए व्यक्ति को जोड़ते हैं तो आप उनको कार्ड बेच सकते हैं। तो अब ये बहुत उत्साहित करने वाली बात है कि हमारे पास एक ऐसा उपकरण है और हम लोग उस उपकरण के ज़रिए जो है ये कार्ड्स बेच सकते हैं। तो आपको आपको बहुत असमंजस्यता नहीं होने वाली है, सारी चीज़ें वैसी की वैसी ही रहने वाली हैं जैसी ईवोरिच के अंदर हैं। तो अब आप देखें कि आप कुछ भी जो है मात्रा डाल सकते हैं 200 यूरो, लेकिन मैं हमेशा लोगों से आग्रह करता हूँ कि आप उनको कहें कि आप जो है प्लेटिनम कार्ड लें जो 500 डॉलर का है। तो ये अगर आप लोगों को कहेंगे तो एक लीडर के बतौर ये आपको भी प्लेटिनम कार्ड ही लेना होगा, क्योंकि हम लोग जो हैं उदाहरण से ही हम आगे चलते हैं। तो चलिए आइए अगली स्लाइड के ऊपर चलते हैं और यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आपकी कार्यक्षमता क्या है। तो यहाँ पर जो आपकी कार्यक्षमता कितनी है आय कमाने की, लेकिन अब आप मुझे ये बताइए कि कितने लोग जो हैं यहाँ पर जो चौरानवे यूरो कमा रहे हैं, या आपके पास आपके बैंक में कितने पैसे होने चाहिए जो कि जिससे आपकी जो आय है वो हर महीने चौरानवे डॉलर की या या चौरानवे यूरो की हो। तो ये बताइए कि ये मैं यहाँ पर कोशिश कर रहा हूँ एकदम निम्न स्तर पर जाने की, और ये चौरानवे डॉलर से आप कुछ बिल्स का भुगतान कर सकते हैं जैसे इंटरनेट या अपने टेलीफोन का बिल। तो जब आप किसी भी, यदि आप वित्तीय स्वतंत्र होना चाहते हैं तो आपको इस चीज को सोचना पड़ेगा कि ये जो आय है ये मेरे कौन-कौन से भुगतान कर सकती है। तो यहाँ पर ये आपको केवल और केवल आपको ये स्वतंत्र ही नहीं बनाएगी, लेकिन ये जो आय है ये आपकी दो या तीन बिलों का भी भुगतान कर सकती है। तो अब मैं आपको ये दिखाना चाहूँगा कि अगर आप थोड़ी सी मेहनत और करते हैं, अगर आप यहाँ पर थोड़ी सी मेहनत करते हैं इस कार्ड के ऊपर, और लोग इसके अंदर देख सकते हैं कि लोगों को क्या-क्या पुरस्कार मिल सकते हैं, तो मुझे लगता है कि ये जो उपकरण है आप इसको बहुत आसानी से प्रमोट कर सकते हैं। आइए अगली स्लाइड पर देखते हैं कैसे। तो यहाँ पर अब हम लोग एक अलग अगले स्तर के ऊपर बात करते हैं जो कि आपके कैरियर का जो स्तर है वो है सलाहकार का स्तर है। और ये मुझे मालूम है कि अगर आप सलाहकार बनना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या न्यूनतम आपकी शर्तें होती हैं, लेकिन आप मुझे मालूम है कि एक सलाहकार जो है वो उसकी संरचना जो है वो गहरी भी हो सकती है और वो चौड़ी भी हो सकती है। पर मैं यहाँ पर आपको केवल और केवल पैसे दिखा रहा हूँ, तो आप पैसे में तो आप चैट में जरूर लिखिए कि मुझे पैसे कमाने हैं, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि पैसे आप यहाँ पर कैसे कमा सकते हैं। तो आपको मालूम है कि पाँच बटा पाँच प्रमोशन जो है वो चल रही है और ये इस महीने के नहीं बल्कि सितंबर के अंत तक ये प्रमोशन चलेगी। पर मुझे नहीं मालूम कि बहुत सारे लोगों को ये पता है कि नहीं पता है, लेकिन पाँच बटा पाँच प्रमोशन से आप लोग जो हैं बिना कुछ पैसे को निवेश किए आप आय कमा सकते हैं, आप कोई भी उत्पाद कमा सकते हैं। आप जो हैं आप एक बार अनुबंध पे हस्ताक्षर करते हैं तो आप जो हैं ये जो उत्पाद है वो बेच सकते हैं। तो जब ये आय बनेगी और आप जब ये आय आपकी बनेगी तो ये आय जो है आप जो है आप उस आय का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक ऐसा व्यवसाय है जिसके अंदर आपको पैसा निवेश करने की जरूरत नहीं है और बिना पैसा निवेश किए भी आप आय कमा सकते हैं। तो यहाँ पर अब आपके पास कोई बहाना ऐसा नहीं रह जाता जिसमें आप ये कहें कि इस पैस, आपके पास पैसा निवेश करने के लिए यहाँ पर पैसे नहीं हैं। तो अब यहाँ पर यदि आप वाकई चाहते हैं कि आप एक अच्छी आय कमाएं तो आपको इस चीज को एक व्यवसाय के तौर पर करना होगा। इसको आप यहाँ पर अनुमान जो है वो आप अगर इस चीज का इस इस व्यवसाय को आप शौक के तौर पर मत करिए, लेकिन आपको इसको एक पेशेवर तौर पर आपको एक व्यवसाय की तरह इसको करना होगा और इसमें आपको अपनी ऊर्जा भी लगानी होगी। तो अगर आप इसको व्यवसाय के तौर पर करते हैं और पांच बटा पांच प्रमोशन का लाभ उठाते हैं और उसके बाद आप जो हैं आप ये कार्ड खरीद लेते हैं और ये कार्ड खरीद लोगों को बताने से पहले खुद खरीद लेते हैं, तो आप इस कार्ड के माध्यम से वाकई बहुत अच्छी रकम कमा सकते हैं। तो देखिए ना, यहाँ पर अगर आप एक स्तर से छठे स्तर तक आप जा सकते हैं तो आप यहाँ पर दो लाख उन्नीस हजार एक सौ पच्चीस यूरोस कमा सकते हैं, यूरोस। तो आप लोग मुझे ये बताएं कि इस साल में आपने या पिछले साल में आधा भी दो लाख उन्नीस हजार एक सौ पच्चीस का कमाया है, तो यूरोस का कमाया है। लेकिन यदि आप बहुत गंभीर रूप से काम करते हैं, और मैं यहाँ पर बात करूं कि कि जो कमीशन जो आपको ईवोरिच से मिलती है, लेकिन यदि आप एक सलाहकार के तौर पर आप कार्य करते हैं तो ये आप जो है आपको प्राप्त हो सकती है यदि आप जो है सलाहकार के रूप में आप कमा सकते हैं। और यहाँ पर आप जो हैं आप अपने करियर की सीढ़ी में ऊपर उठेंगे और उठते ही रहेंगे। तो ये एक बहुत ही सरल सी प्रक्रिया है। तो आपको जो है आप सलाहकार से आप आप लीडर प्रबंधक बनेंगे, उसके बाद आप शीर्ष प्रबंधक बनेंगे और ये जो आंकड़े हैं ये वाकई आपको बहुत आप आपको बहुत हैरान कर देंगे। तो यहाँ मुझे लग रहा है कि मैं केवल मैं ही जो हूँ, मैं यहाँ पर उत्साह उत्साहित हूँ। एलिना उत्साहित नहीं है, यहाँ पर तो कोई भी उत्साहित नहीं है। तो मुझे कुछ तो आप प्रतिक्रिया कीजिए और आप देखें कि आप आप हो सकता है कि आप प्रेसिडेंट हैं या आप वाइस प्रेसिडेंट हैं या आप लीडर प्रबंधक हैं, लेकिन ये प्रोडक्ट अगर आएगा, ये उत्पाद अगर आएगा और इस उत्पाद के ऊपर आप काम करेंगे, नए लोगों को जोड़ेंगे, नए नए स्तरों का विस्तार करेंगे, तो आप इस पैसे को कमा सकते हैं और ये बहुत उत्साहित करने वाला है। तो और हम लोग कुछ उपकरण जो है आपके लिए लेकर आएँगे और ये उपकरण आपकी मदद करेंगे कि किस प्रकार आप बहुत सरलता से इसको कर सकते हैं। तो तो क्या आप तैयार हैं? और ये जो नई प्रणाली है ये आने वाली है। तो ये जो वेबिनार है, ये चिट जो ये वेबिनार ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर तो जीवित लोग ही नहीं हैं। आपको मैं इतनी ऊर्जा दे रहा हूं तो मुझे भी कुछ ऊर्जा वापस चाहिए दोस्तों। अगर आप चैट के ऊपर कोई स्माइली नहीं भेजेंगे, कोई प्रतिक्रिया नहीं करेंगे, तो मुझे मेरी ऊर्जा वापस नहीं मिलेगी। मैं कुछ सेकंड्स के लिए इंतजार करूंगा और नहीं तो मैं आप लोगों के नाम भी लेने वाला हूं और या तो फिर आप मेरे साथ नहीं हैं या आप सो रहे हैं। तो दोस्तों, तो मुझे दिख रहा है यहाँ पर जो है 21 लोग जो हैं वो मौजूद हैं और यहाँ पर मुझे प्रतिक्रिया हिंदी कक्ष में कुंदन जी की आ रही है। और तो क्या ये चैट लोगों के लिए डिसेबल्ड है? तो मुझे लगता है कि यहाँ पर लोगों को क्षमता देनी चाहिए कि जहाँ पर वो चैट कर सके। मैं लोगों के साथ वार्तालाप करना चाहता हूँ और यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि हर किसी जो है, हर कोई अपनी प्रतिक्रिया दे सके। तो बहुत बढ़िया।
तो ये जो आपकी आय है ये बदलने वाली है और इसीलिए हम लोग हर हफ्ते ये वेबिनार कर रहे हैं ताकि आप लोग तैयार हैं और आप कुछ बड़ा सोच सकें। आप ऐसा सोच सकें कि जो संरचना में जो लोग हैं वो आपके साथ हैं और आप नए लोगों को अपनी संरचना में जोड़ें और लोगों को बताएं कि वो क्या-क्या कमा सकते हैं। यदि आप किसी चीज को प्रमोट करते हैं तो आपको वो प्रमोशन तब करनी पड़ती है जब आप प्रमोशन होने से पहले हैं। आप अगर किसी बॉक्सिंग की प्रतिस्पर्धा या बॉक्सिंग मैच को देखने जाते हैं तो वो तब प्रमोशन नहीं करते जब बॉक्सिंग का मैच होता है, वो तब करते हैं जो बैक बॉक्सिंग के मैच से पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना, छह महीना पहले प्रमोशन करते हैं, क्योंकि इसकी क्षमता बहुत है। तो आपको जब ये आपको पता है कि जब ये चीज शुरू हो जाएगी तब आपने लोगों को क्या कहना है, तो प्रमोशन आपको आज ही करनी पड़ेगी। तो चलिए आइए अगली स्लाइड के ऊपर चलते हैं। तो ये एक बहुत ही तेज, बहुत ही छोटी छोटी सी प्रस्तुति थी, लेकिन मैं आप लोगों से आग्रह करूंगा कि आप लोगों को यहाँ पर न्योता दें। आप अपने जो संरचना है इस उपकरण के माध्यम से कमा सकते हैं। जब आप Global Unit Pay के के अंदर मैं यहाँ पर लोगों को बताता हूं कि वो किस प्रकार से इस भुगतान प्रणाली से आय कमा सकते हैं। और अगर आप अपने लोगों को न्योता नहीं देते हैं तो इसका मतलब आप जो है बहुत मुश्किल से अपने आय को बढ़ा पाएंगे, उसके स्तर को बढ़ा पाएंगे। तो आप जो है, आप इसका मतलब ये है कि अगर नए लोग आपकी टीम में नहीं जुड़ेंगे जो कि ये चीज को समझते हैं कि ये कार्ड के अंदर कितनी शक्ति है, तो आप पुरानी टीम के साथ ही जब काम करेंगे तो आपके आय जो है वो नहीं बढ़ेगी। नए लोग हमेशा उत्साहित हैं। नए लोगों के पास मौका है कि वो फाइव बाय फाइव प्रमोशन के साथ वो वाइस अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, लीडर मैनेजर तक बन सकते हैं। तो पर उसके लिए आपको लोगों को आपको न्योता देना होगा। मैं यहाँ पर अपनी ऊर्जा आपके लिए लगा रहा हूं और मैं आपकी सेवा में उपलब्ध हूं, उपलब्ध हूं और आपको कोई ना कोई मेहनत के साथ आप भी अपने अपना योगदान दीजिए। तो मैं आपको इसी समय अगले गुरुवार को फिर से मिलूंगा और आपको बताऊंगा Global Unit Pay में आप किस प्रकार से पैसे कमा सकते हैं। आपके ध्यान के लिए धन्यवाद। तो दोस्तों ये सत्र यहीं खत्म हुआ और इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। अगले सत्र में आपसे फिर मिलेंगे। आपके आप इस सत्र में।